I welcome you again in this Sachchidanand learning channel. आप देख रहे हैं इंग्लिश क्लास अलेवेंथ के प्रोज का ये चैप्टर थर्ड आज हम लोग पढ़ेंगे। Chapter third discovering Tut the saga continue इस चैप्टर का नाम है। इसके पहले हमने क्लास अलेवेंथ के the portrait of a lady पहला चैप्टर प्रोज का बताया गया है, इसके शॉर्ट क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन को। और दो सेकंड चैप्टर है we are not afraid to die if we can all be together, इसके शॉर्ट क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन को हमने कवर किया है। चैनल पर डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक पड़ा हुआ है, यदि आप नहीं देखें तो जरूर जा कर के चेक करें। तथा साथ ही वहाँ पर आपको इंग्लिश क्लास अलेवेंथ के प्लेलिस्ट मिल जाएंगे, जहाँ पर आप जा कर के प्रोज, पोइट्री, सप्लीमेंट्री के क्वेश्चन आंसर को आप देख सकते हैं, शॉर्ट क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन और पोएम के सेंट्रल आइडिया और पोएम बेस्ड क्वेश्चन आंसर। तो यह जो चैप्टर है discovering Tut the saga continue, इसमें क्या है कि जो किंग टूट है वह अपने उस परिवार का अंतिम शासक है जिसने जिसका परिवार सदियों से, शताब्दियों पहले मिस्र देश पर सैकड़ों सैकड़ों सालों तक आधिपत्य जमाए रखा था। आज जबकि राजा किंग जो टूट हैं उनकी मृत्यु जो है उनकी किशोरावस्था टीनेजर में हो गई है। जो टूट थे वो अपने उस परिवार का अंतिम वंशज था, अंतिम शासक था और इस तरह से किशोरावस्था में मरना बड़े ही अपशगुन की बात थी सभी के लिए। और सबके सामने दो क्वेश्चन प्रश्नवाचक बनकर के खड़े हुए हैं कि वह किशोरावस्था में आखिर मरा तो मरा कैसे और कब मरा और उसकी उम्र क्या थी, आखिर उसकी डेथ कैसे हुई किंग टूट की। तो जब टूट मरा था तो उसके शरीर को जो है शव को दफना दिया गया वहाँ पर मकबरे में, मिस्र में, मिस्र के किसी एक मकबरे में उसको सदा के लिए दफना दिया गया। फिर लोग भूल गए और इसके बाद वर्ष उन्नीस सौ बाईस में फिर से सुर्खियों में आया, सुर्खियों में उसका जो है टूट का जो शव है उसको खोजा गया, सर्च किया गया जो हावर्ड कार्टर थे उनके द्वारा। आखिर टूट कैसे मरे, इन सब तमाम बिंदु लोगों के सामने आज भी उजागर है। इसलिए हावर्ड कार्टर जो थे उन्होंने उसके जो मम्मी था उसका जो शव था उस पर सर्च जारी रखा। तो जब किंग टूट मरा था तो उसके शव के साथ तमाम उसके खाने पीने की तमाम वस्तुएं के रेजिन्स, उसके वस्त्र, उसके भोजन, तमाम शराब की पेटियां, कांसे और ये उसके अंगूठियाँ, उसके हीरे, उसके यानी कि जो भी वह पहनता था हर चीज़ों को उसके शव के साथ उसको दफना दिया गया। लोगों का उस समय मिस्र में ये आस्था थी कि यह जो चीज़ें होती है अगले जन्म में वो उपयोग करेगा और ये वस्तुएं उसको फिर जिंदा कर देंगी। तो इन वस्तुओं को जो है जब शव को खोजा, उसको निकाला गया टॉम्ब से, मकबरे से सी टी स्कैन के लिए, तो उस समय ये सारी चीज़ें पेश कर करके आई सामने, सबके सामने। तो आइए इसके इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर को हम लोग चेक करते हैं। सबसे पहले शॉर्ट क्वेश्चन आंसर हम देखेंगे इस वीडियो में। तो discovering Tut the saga continues का ये शॉर्ट क्वेश्चन का ये पहला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है।
देखिए देखिए कि how was the atmosphere when Tut's body was taken for C T scan. तो उसके शव, उसका जो बॉडी था उसमें उन्नीस सौ बाईस में फिर से खोजबीन के लिए उसको सीटी स्कैन के लिए लाया गया। तो वही पूछ रहा है कि जब सीटी स्कैन के लिए उसके मकबरे से उसके शव को निकाला गया तो उस वक्त जो हालात था, उस वक्त जो एटमॉस्फेयर था, वेदर था, मौसम था, वह कैसा था, वातावरण कैसा था। ये चेक करते हैं। देखें, when Tut's body was taken for C T scan then the atmosphere was very bad. उस वक्त मौसम बहुत ही ख़राब हो गया था जब उसके शव को वहाँ से मकबरे से निकाला गया और सीधे सीटी स्कैन के लिए भेजा गया। तो उस वक्त वेदर जो था, एटमॉस्फेयर, वातावरण बहुत ही मौसम ख़राब हो के हो चुका था। हुआ क्या था, an angry wind stood up ghostly dust devils. क्या है कि जो क्रोधित हवा थी, क्रोधित हवा ने भूतों जैसे ये धूल के शैतान पूरे आसमान में खड़ा कर दिए। Dark bellied dark bellied clouds flew across the desert sky. जो काला तोंद जैसे बादल थे, डार्क बेलिड क्लाउड्स माने तोंद जैसे जो बादल थे, वह आसमान में उड़ने लगे। फ्लू अक्रॉस डेजर्ट स्काई माने रेगिस्तानी आसमान में इधर से उधर उड़ने लगे। ऑल डे, दिन भर। And hid the stars in the grey sky. और उस भूरे आसमान में भूरे आसमान में तारों को उस वक्त छिपा लिया था। ऐसा उस वक्त का एटमॉस्फेयर बन गया था। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को आप चेक कर लें। इसके बाद अगला सेकंड क्वेश्चन देखें, दूसरा क्वेश्चन देखें, what were the things buried with Tut's mummy and why. तो टूट के शव के साथ, उसके मम्मी के साथ जब वह मरा था तो कौन कौन सी चीज़ें दफनाई गई थी और ऐसा क्यों किया गया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को आइए हम लोग चेक करते हैं। देखें, with Tut's mummy the things as food, wine, gold, ring, resins. तो टूट के शव के साथ जब उसको मकबरे में दफनाया जा रहा था उस वक्त उसके मरने के बाद, तो उसके संबंधित उससे संबंधित तमाम वस्तुएं जैसे खाने की सामग्री है, फूड है, वाइन है, मदिरा है, ये सोना, ये अंगूठी, रेजिन्स रेजिन्स किशमिशें एंड ब्रेसलेट्स, उसके कंगन, वेयर बरीड, उसके साथ दफना दिए गए। Because according to the people of Egypt, क्योंकि मिस्र के लोगों का मानना है, उनके अनुसार क्या होता है कि he will use these things, क्या करेगा कि अगले जन्म में इन चीज़ों को वह प्रयोग में लाएगा। And these things revive the man, ये वस्तुएं क्या करती हैं, आदमी को जिंदा कर देती है, पुनर्जीवित कर देती है, ऐसा मिस्र के लोगों का मानना था। क्वेश्चन नंबर थ्री देखें, what was Pharaoh's curse.
फेरोज का क्या अभिशाप था? फेरोज उसकी बात कर रहा है कि टूट की जो बॉडी है, उसका जो शव है, उसकी आत्मा है, उसका बात हो रहा है, उसका क्या अभिशाप था? तो the Pharaoh's curse was that death or misfortune would fall upon those who disturbed him. तो उसका यह अभिशाप था, कर्स ये था कि जो उसके बारे में भला बुरा सोचेंगे, अनहोनी सोचेंगे, उसकी शांति को डिस्टर्ब यानी भंग करेंगे, तो उनकी मृत्यु हो जाएगी अथवा उनके साथ दुर्भाग्य कोई न कोई जो मिसफॉर्चून है यानी कि जो दुर्भाग्य है, मुसीबत है, वो आ पड़ेगा उस व्यक्ति के ऊपर जो उसके बारे में कोई गलत चीज़ सोचेगा टूट के बारे में। क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखेंगे, who was Zahi Hawass. तो जही हवास कौन था? तो Zahi Hawass was the general secretary of Egypt Supreme Council. तो जही हवास जो था वह महासचिव था, जनरल सेक्रेटरी था, महासचिव वहाँ मिस्र के सुप्रीम काउंसिल का यानी कि सर्वोच्च परिषद का। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ और लास्ट क्वेश्चन देखें शॉर्ट क्वेश्चन का इसका, which questions still linger about Tut. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो टूट के बारे में कौन से क्वेश्चन आज भी आ, हमें देखने को मिलते हैं, आज भी ये क्वेश्चन लोगों के बीच में घूमते हैं टूट के संदर्भ में। तो आइए इसके आंसर को हम लोग चेक करते हैं। तो यह भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। The two questions still linger about Tut. तो टूट के बारे में आज भी दो क्वेश्चन हमारे सामने होते हैं, ये आज भी लिंगर हैं यानी घूमते हैं। पहला क्वेश्चन कि how did he die, आखिर टूट कैसे मरा? जब किशोरावस्था में था, उसकी मृत्यु अपने उस परिवार का अंतिम वंशज था, उसकी मृत्यु कैसे हुई? और दूसरा ये क्वेश्चन है कि how old was he at the time of his death, और मृत्यु के समय मृत्यु के समय उसकी उम्र क्या थी उस वक्त। So thanks student.